कि कल रात में अबंतिकपुर पुलिस को इंफर्मेशन मिला था कि जेश का एक ग्रूप तारसर मारसर के जेन्डर एरिया में छिपा हुआ पुलिस के कुछ रेप साथ ओपरेशनल लॉंच किये और आज अर्ली मॉर्निंग फैरिंग शुरू हुआ जिसमें जेस्ट महमद के तिन ट्रूरिस्ट मारे गए एक पहचान हो गया है वकिलसा है यह वही वकिलसार है जिसको हम लोग कुछ दिन पाले एक टॉप 10 का लिस्ट जारी किये थे जो में मेरा टॉप 10 टार्गेट है उसमें वकिलसावी था जैस का और जो बीजेपी के लीडर थे राखिश पनीता उसके किनलिंग में इन्वाल्व थे और आप लोग के थे कि राखिश पनीता ने मारा है इसको यह मारा क्या है यह हम लोग के लिए बहुत अ और बार उसमें से कोई जख्मी ने हुआ ना तो सिविवाय में पूँआ ने तहुँआरे फोर से कोई जख्मी हुआ है यह कोलेक्टल डेमेज के बिना ओप्रेशन हुआ है बहुत डिफकल्ट ऑप्रेशन था टार्गेट के पास हमारे जवान बहुत नज़ी पहुंच के और उनको स्रेंटर करने का मोगा दिया है कि अंदर से फारिंग शुरू हो गया इट्रालेशन में मारेंगे पुरा और ये मैं ये कहना चाहूंगा टेरिस्ट से उनके फैमिली मेंबर से अगर आप ये समझते हो कि हम सिविलेन किलिंग करके इनुशन किलिंग करके पहार पर कह हैं जाके खिपके बैठ जाएंगे तो हमको कोई कुछ ने कराएगा ऐसा ने समझे हमारे फोर्स इतने प्रोफेशनल हैं आपको पीछ वहां भी ट्रेक करके हम लोग निट्राइज कर पात्या आ रहे हैं आगे भी करेंगे पोलिटिकल एक्टिविस्ट जितने वरकर्स हैं से सबब पारगेट हैं जाए पोलिश पाले घर जाते हैं यह कुछ जार्लीस जो सही बात बोलते हैं यह सब पारगेट हैं मैशनल लोग को हम लोग सेकुरिटी प्रवाइड कर दियें लेकिन सब को देना संभब नहीं है फिर भी आगर किसी को थेट मिलता है या वन्रेवल कर रहे हैं कुल गाउं डिस्टिक में रिसंटली दो इंसिडेंट वाद दो अनत्लाम हो गया हम लोग के बहुत दूख है लेकिन उसमें बहुत लीट मिला है बहुत जल्दी उसको फिर हम लोग या तो जिन्दाफा कर लेंगा इंकाउंटर में इंकलेज करते हैं पहले बता चुके हैं कि पोलिटिकल केलिंग में राकेश मंटा केलिंग में इंवल्ग था उसकी अलावा जो एस्प्योती उसको मारा है एक लेडी सिविलेन को मारा है बहुत सरे गिनेट में बहुत है अभी चुकि डेट बोडी नीचे आज आएका थाना में दोनों बाकी को पर उसका प्रफाइल जो क्या क्या क्राइम ने बालव है आप लोग को इविनिंग में सेयर कर देंगे अभी जुकि अडिटिफिक्षन दो कर नहीं हुआ इसलिए उसके बारे बोलना ठीक ने लिए लिए फोटीटू आजर ने मैचोर किया है जहां तक मेरे को पता लगा है यह तीनों टेर्रिस्ट जो हैं काफी टाइम से यहां पर उपरेट कर रहे थे और वहां के लोकल गुजर कम्यूनिटी हमारे को जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम लंबू के उपरेशन में भी बताया था इनके अगेस्ट तीन-चार बारी हमें खबर दे चुकी थी वो बत गया है कि नाहीं बिल्ट अप एरिया में और वैली फ्लोर में इनके लिए कोई जगा नहीं है यह अगर जंगल में भी जाएंगे वहां पर भी हमारे लिए हमारे पास इनकी खबर आती रहे गी और इनको न्यूटलाइज किया जाए और आगे भी मेरे इसाब से जितने भी में इनकी मुवमेंट की हमारे पास कोई भी खबर आती है पुलिस के जरीए या हायर एड़कॉर्टर से सुटेबल ऑपरेशन्स लॉंच करके इनको एलिमिनेट किया जाए तो एक ए 47 एक SLR बरामत की गई है काफी आमिनिशन भी महां से मिला है एक UBGL भी मिला है कम से कम में लोगों ने 8-10 UBGL के राउंड फायर किये थे कुछ एक राउंड ये लोग फायर नहीं कर पाए क्योंकि उससे पहले ही इनको न्यूटलाइज कर दिया गया